A is six years older than B, the ratio of ages of B and C is nine is to five. If the age of C is thirty years, find the age of A. कहने का मतलब यहाँ पे यहाँ पे कोई तीन जो व्यक्ति है, ठीक है, ए, बी और सी है, ठीक है ठीक है। The ratio of ages of B and C is nine five, ठीक है, रेशियो दिया हुआ है भाई, बी का और सी का दिया हुआ है, ठीक है, मैंने लिख दिया। If the age of C is thirty years, अगर सी की यहाँ पे बात करें, सी का एज कितना है, थर्टी ईयर्स है, ठीक है, तो इसका कितना मल्टीपल है, छः मल्टीपल है, सिक्स का मल्टीपल है, तो यहाँ भी सिक्स का मल्टीपल होगा, तो ये कितना हो जाएगा, फिफ्टी फोर ईयर्स, ठीक है, ये कितना हो जाएगा, फिफ्टी फोर ईयर्स। अब पूछा गया कि find the age of A, A का पूछा गया और यहाँ पे बोला है कि A is six years older than B, means कि बी से ए कितना ज़्यादा है, इसमें जो ये छः साल ज़्यादा है, तो टोटल कितना हो जाएगा यहाँ पे सिक्सटी ईयर्स, तो ए का एज क्या हो जाएगा यहाँ पे साठ साल आंसर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the ratio of the salary of a male and a female is six five, ठीक है, यहाँ पे एक मेल है और यहाँ पे एक फीमेल है, दोनों का रेशियो दिया हुआ है सिक्सटी सिक्स और फाइव का रेशियो दिया हुआ है, तो हम इसे क्या बना लेंगे, सिक्सटी और फिफ्टी कर लेंगे, कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। फिर कहा गया है after twenty percent increment the salary of a male becomes two sixty, two sixteen rupees, ठीक है, तो चलो इसका ट्वेंटी परसेंट इंक्रीमेंट इंक्रीमेंट होता है, ठीक है, कितना परसेंट इंक्रीमेंट होता है भाई यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट, अगर इसका ट्वेंटी परसेंट इंक्रीमेंट करते हैं तो क्या हो जाता है यहाँ पे सेवेंटी टू। अच्छा, फिर उसके बाद कहा गया है, और फिर कहा गया कि and the salary of a female increased by four percent, अब इसका फोर परसेंट इंक्रीजमेंट की बात की जा रही है तो इसका कितना हो जाएगा फिफ्टी टू, ठीक है, ये हो गया। अब देखिएगा यहाँ पे फिर क्या था question, find the salary of female after increment. तो भाई पहले यहाँ पे देख लीजिए एक सेकेंड, यहाँ पे जो इंक्रीमेंट हुआ था मेल का कितना हो गया था इंक्रीमेंट हो गया दो सौ सोलह रुपया, तो इसका दो सौ सोलह रुपया की बात हो रहा है, ये कितना बढ़ गया था दो सौ सोलह, और ये कितने का मल्टीपल है भाई, थ्री का मल्टीपल है, तो जाहिर सी बात है ये भी आपका थ्री का मल्टीपल होगा, और थ्री का मल्टीपल होगा तो कितना हो जाएगा एक सौ छप्पन, तो ये फीमेल का आंसर हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन थोड़े से मॉडरेट टाइप के क्वेश्चन है। देखिए इसमें क्या क्या कहा गया थर्ड क्वेश्चन में, the price of x minus two pencils and x pens is rupees three two eight, ठीक है, यहाँ पे पेंसिल हो गया और प्लस यहाँ पे पेन हो गया, ठीक है, दोनों को मिलकर कितना आ रहा है भाई, दोनों का मिलाकर कितना रुपीज़ है, थ्री ट्वेंटी एट रुपीज़ है, ठीक है। पेंसिल का कितना दाम है भाई, फोर रुपीज़। यहाँ पे लिखा गया कि the price of pencils rupees four while the price of pen rupees twenty, ठीक है। यहाँ पे लिख दिया मैंने, कोई दिक्कत नहीं। अब पेंसिल की बात करते हैं, पेंसिल का यहाँ पे क्या कहा गया, पेंसिल कितने हैं, एक्स माइनस टू, ठीक है, और पेन कितने हैं यहाँ पे, पेन है एक्स। अब देखो जब दोनों को सिंप्लीफाई करेंगे तो एक्स का वैल्यू यहाँ पे मिल क्या आएगा मेरा, फोर्टीन आएगा, ठीक है। अब फोर्टीन जब एक्स का वैल्यू आ गया, ध्यान रखिएगा, अब कहा गया कि find the find the price of X pencil and X minus three pencils, ठीक है। तो यहाँ पे पेंसिल्स की बात हो रही है, तो पेंसिल्स अब प्लस पेन की बात क्या गया, find the prices of X pencils और एक्स माइनस थ्री पेंस। तो क्या होगा, पेंसिल्स की बात करें तो यहाँ पे फोर, यहाँ पे कितना था, फोर हाथ था, ठीक है, और पेंसिल्स का यहाँ पे बताया गया कि एक्स पेंसिल और यहाँ पे एक्स माइनस थ्री पेंस की बात कहा गया। तो यहाँ पे कितना हो जाएगा, पेंसिल फोर था तो फोर एक्स हो जाएगा, और पेन कितना था ट्वेंटी, तो ट्वेंटी एक्स माइनस थ्री हो जाएगा। अब दोनों के, अब एक्स का वैल्यू यहाँ पे पुट करेंगे, ठीक है, एक्स का जब वैल्यू पुट करेंगे तो कितना हो जाएगा भाई, fifty six plus twenty into eleven. जब दोनों को सिंप्लीफाई करेंगे तो टू ट्वेंटी सेवेंटी सिक्स रुपीज़ यहाँ पे आंसर हो जाएगा। क्लियर। चलिए अब आते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, discount offer on a product is twenty percent, if the profit on that product is twenty seven point five percent, find the cost price. Cost price निकालना है, given that the mark price of the product is rupees six, six three seven point five zero, ठीक है। अब ऐसे क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करेंगे, समय बचाने के लिए सबसे बढ़िया एक फार्मूला आप रट ले इसे, ठीक है। इसके लिए करना क्या होगा, hundred percent minus D percent discount percent और hundred percent plus profit percent, ठीक है। बस कुछ नहीं करना है। डिस्काउंट कितना होता है ट्वेंटी परसेंट, तो यहाँ एट्टी हो जाएगा, ठीक है, सौ में से बीस या अस्सी हो गया। फिर कहा है प्रॉफिट कितना हो रहा है सत्ताईस पॉइंट पाँच परसेंट, तो कितना हो जाएगा एक सौ सत्ताईस पॉइंट पाँच हो जाएगा। अच्छा, यहाँ पे लिखा गया कि मार्क्स प्राइस दिया हुआ है, मार्क्स प्राइस कितने के बराबर three six three seven point five zero, जो कि कितने का मल्टीपल है भाई, फाइव का मल्टीपल है, तो इसका भी फाइव का मल्टीपल कितना हो जाएगा फोर हंड्रेड। यही आंसर आपका यहाँ हो जाएगा, ठीक है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं सवाल पे। देखिए यहाँ पे क्या है, a boat covers thirty six kilometre up stream in two two hours, ठीक है। अब बोट का कह रहा है अप स्ट्रीम में, तो बोट अप स्ट्रीम में minus boat minus current equal to कितना हो जाएगा छत्तीस आवर और छत्तीस किलोमीटर टू आवर में, ठीक है। तो कितना हो जाएगा यहाँ पे अट्ठारह। फिर कह रहा है कि डाउन स्ट्रीम में कितना जाता है भाई, छियासठ किलोमीटर तीन घंटा में कितना हो जाता है, बाईस, ठीक है। तो यहाँ पे पूछा गया find the speed of boat, boat के बारे में पूछा गया, ये दोनों कट गए तो टू बी इक्वल टू कितना हो जाएगा चालीस, तो बोट का आंसर आ गया twenty kilometre per hour answer, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, the marks price of product is rupees two fifty more than the cost price. If fifteen percent discount is offer on the marks price and the profit percent on the product is twenty seven point five percent, find the cost price of the product, ठीक है। ऐसे क्वेश्चन को भी फिर से वही फॉर्मूला लगाएंगे, ठीक है। C P by M P equal to hundred percent minus D percent hundred percent plus P percent, ठीक है। अब कुछ नहीं करना है, हंड्रेड माइनस डिस्काउंट, डिस्काउंट की बात कहा गया, डिस्काउंट कितना है फिफ्टीन परसेंट, तो कितना हो जाएगा भाई यहाँ पे एट्टी फाइव, ठीक है, कितना हो जाएगा एट्टी फाइव, क्लियर। ये हो गया एट्टी फाइव। नीचे कितना बढ़ रहा है twenty seven point five percent, तो यहाँ पे कितना हो जाएगा one twenty seven point five percent, ठीक है। अब बोला गया कि the mark price of product is rupees two fifty more than the cost price, इन दोनों का डिफरेंस कितना आएगा, चूँकि दोनों का डिफरेंस यहाँ पे आएगा फोर्टी टू पॉइंट फाइव, ये किसके बराबर हो रहा है भाई, ये, ये आपका जो है फोर टू पॉइंट फाइव जो बराबर है किसका, आपका टू फिफ्टी के, ठीक है। तो यहाँ पे इसका वैल्यू पूछा गया है, तो इसको निकालने के लिए एटी फाइव का निकालने के लिए क्या करेंगे, two fifty by forty two point five into eighty five, ठीक है। तो इसको जब हम सिंप्लीफाई करेंगे तो ये कितना बार में जाएगा, फाइव बार में, ठीक है। ये कितना बार में जाएगा आपका, फाइव बार में। अगर अच्छा, यहाँ पे थोड़ा सा और क्लैरिटी में कर देता हूँ ताकि आप लोगों को क्लियर समझ में आए, ठीक है। देखो यहाँ पे क्या कहा गया कि फोर्टी, देखो फोर्टी टू पॉइंट फाइव जो है किसके बराबर है भाई आपका एक सौ सत्ताईस दशमलव पाँच, ठीक है, एक सौ सत्ताईस दशमलव पाँच है ना। देख अब यहाँ पे कर लेते हैं, ठीक है, एक सौ सत्ताईस, चलो four two point five, sorry यहाँ पे एक सौ सत्ताईस नहीं है, यहाँ पे कितना है टू फिफ्टी है ना, टू फिफ्टी के बराबर है। तो यहाँ पे एक का वैल्यू निकालने के लिए हमें क्या करना होगा, two fifty by forty two point five, ये अगर दशमलव ऊपर जाएगा तो क्या होगा टू फाइव ज़ीरो ज़ीरो बटा टू फोर टू फाइव। अब किसका वैल्यू हमें निकालना है एटी फाइव का। इसको अगर कितना बार में डिवाइड करेंगे तो कितना बार में जाएगा भाई, यहाँ पे ये पाँच पच्चीस का पच्चीस, ठीक है, और यहाँ पे पाँच अट्ठे चालीस, पाँच पच्चीस पच्चीस, ये ये कैंसिल, तो फाइव हंड्रेड यहाँ पे आंसर होगा, ठीक है, फाइव हंड्रेड आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आते हैं, A does work in thirty six days and B does the same work in sixty days, ठीक है। ए कितना दिन में करता है, थर्टी सिक्स डे में, है ना, ए थर्टी सिक्स डे में करता है, बी कितना दिन में करता है, सिक्सटी डेज में। दोनों का जब हम यहाँ पे टोटल वर्क निकालेंगे तो कितना हो जाएगा, वन एट्टी हो जाएगा, ठीक है, वन एट्टी होगा। अब यहाँ पे बोला कि in how many days they together will do the one sixth part of the same work. अब इस, इस वर्क का जो है वन एट्टी का हम वन सिक्स निकालेंगे तो कितना आएगा, थर्टी, मीन्स कि थर्टी यहाँ पे पार्ट करना है, ठीक है। और दोनों मिल के करेंगे ना भाई तो ये इसका एफिशिएंसी कितना आ जाएगा, पाँच, और इसका कितना आ जाएगा, तीन। जब दोनों को ऐड कर देंगे पाँच प्लस तीन क्या हो जाएगा, thirty by eight, two four thirty, two fifteen सा थर्टी, फिफ्टीन बाई फोर यहाँ पे आंसर होगा। क्लियर। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन है, a train is going the north direction at a speed of 18 metre per second from a point while another train is going in the south direction at a speed of 12 metre per second from the same point, ठीक है। तो ऐसे क्वेश्चन में आपको करना क्या है, पहले तो आपको रिलेटिव स्पीड निकालना होगा। रिलेटिव स्पीड निकालने के लिए क्या करना होगा, 18 प्लस 12 करना होगा, ठीक है। दोनों मिलके कितना आ जाएंगे, 30 मीटर पर सेकेंड। इसको क्या करना होगा आपको, किलोमीटर में चेंज करना होगा। किलोमीटर में चेंज करने के लिए अट्ठारह बाई पाँच से मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना हो जाएगा, 108 किलोमीटर। ये हो गया आपका टोटल, अ, जो डिस्टेंस है, ठीक है। अब हमें क्या निकालना है भाई यहाँ पे, in how much time, time की बात बोला है, टाइम निकालना है। और दोनों के जो दूरी कितना दिया हुआ three six seven point two, और हमें टाइम है तो यहाँ पे हमें क्या चाहिए, ये हो गया टोटल, यहाँ पे, अ, जो टोटल था आपका टाइम, ठीक है, दोनों का बीच में का जो टाइम था, distance between both the train be three six seven point two kilometre. तो यहाँ पे जो टाइम निकालना है ना, तो यहाँ पे जो टाइम निकालना है ये क्या हो जाएगा, time equal to total distance by यहाँ पे स्पीड, स्पीड कितना है 108 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। यहाँ पे 108 किलोमीटर डिस्टेंस नहीं था बल्कि 108 किलोमीटर पर आवर था, ये आपका रिलेटिव स्पीड था, ठीक है। जब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना आएगा, thirty three point four hour answer होगा, ठीक है गाइस।